आखिर अचानक शी जिंग्पिंग गायब क्यूं हो गए हैं? पूरी दुनिया में हेडलाइन छप रही है कि शी जिंग्पिंग को हाउस अरेस्ट यानि की नजरबंद कर लिया गया है आखिर इस खबर की सच्चाई क्या है? आखिरे खबर सोशल मीडिया पर फैली कैसे? और इन खबरों में कितना अधम है? शी जिंग्पिंग का तकता पलट हुआ है या नहीं? इस रिपोर्ट में देखिए शी के गायब होने का पूरा सच्च क्या शी जिंग्पिंग नजरबंद हो गए हैं? क्या शी जिन्पिंग को कैद कर लिया गया है ये वो सवालिया निशान है जिसके जवाब पर दुनिया में बहुत कुछ निर्बर करता है पोतिन ने अपने खोफिया विभाग की पूरी ताकत बीजिंग में जोग दी है अमेरिका के इंटेलिजन्स एजन्सी CIA चीन से पल पल की अपडेट ले रही है चीन के अंदर मौझूद ISI के जासूस बीजिंग में हो रही हर हरकत पर नजर रखे हुए आखिर चीन के अंदर ऐसा क्या हो रहा है क्या वाकई में शी जिन्पिंग की गुर्सी जा चुकी है पाकिस्तान में अलग कोहराम मचा हुआ है क्योंकि उनके आकाश शी जिन्पिंग का कुछ पता नहीं चल रहा है ये शी जिन्पिंग की कजाकिस्तान के दौरे की तस्वीरे हैं यही शी जिन्पिंग की वो आखिरी तस्वीरे हैं जो सार्वजनिक रूप से दुनिया के सामने आई है इसके बाद शी जिन्पिंग मीडिया में नजर ही नहीं आ रहे आखिर Xi Jinping कहां गाईभ हो गया यही सबसे बड़ा सवाब बना हुआ है अगर शी जिन पिंग का तख्ता पलट हो चुका है तो आखिर इस तख्ता पलट के पीछे कौन है कौन है 105 साल की सौंग पि जिनको शी जिन पिंग के तख्ता पलट के पीछे असली मास्टर माइंड माना जा रहा है क्यों शी जिंपिंग को लेकर पूरी दुनिया में खलवली मच गई सब कुछ हम आपको बताने वाले है शी जिंपिंग समरकंड में SEO की बैठक के लिए पहुँचे थे और उस वक्त उन्हें जरा सा भी अंदाजा नहीं था कि भविश्य में उनके साथ क्या होने वाला है शी जिंपिंग जब समरकंड में SEO की मीटिंग के लिए आये थे तो उनको इस बात का ज़रा भी अनुमान नहीं रहा होगा कि आगे आने वाले कुछ दिनों में ये कयास भी लगाए जाएंगे कि उनसे चीन के प्रेसिडेंट की कुर्सी चीन ली गई है शी जिंपिंग का स्वागत कदाकस्तान में बहुत दूमधाम से किया जा रहा था लेकिन शी जिंपिंग की नजर उस वक्त भी बीजिंग पर बनी होई थी आखिर क्यों? इसकी वज़ा बहुत साफ है शी जिंपिंग को ये पता था कि उनके नहीं रहने पर बीजिंग में उनके खिलाफ कोई बड़ी साजिश रची जा सकती है दावा ये किया जा रहा है कि शी जिंपिंग के खिलाफ साजिश रचने के लिए काम किया सौंग पिंग सौंग पिंग के उम्र 105 साल है Song Ping Chinese Communist Party के सबसे वरिष्ट नेताओं में से एक है Song Ping पूरे चीन में Communist Party के कार्रे करताओं के दिलों में काफी सम्मान रखते हैं धावा ये किया जा रहा है कि Song Ping Chinese Communist Party की कई मीटिंग्स पे पहले ही ये कह चुके थे कि Xi Jinping को असीमित शक्तियां नहीं मिलने चाहिए Communist Party के नेता हू जिन्ताओं और वें जिया बाओ भी Xi Jinping से नाराज थे कि आखिर Xi Jinping ने खुद को ही चीन का आजीवन राष्ट्रपती कैसे चुन लिया कई अंतराश्री आखबारों में ये दावा किया जा रहा है कि जब शी जिन्पिंग समरकंद में थे तब ही Chinese Communist Party के अंदर चीन के पूरू राष्ट्रपती हू जिन्ताओं और चीन के पूरू प्रीमियर वें जियो बाओ पॉलित ब्यूरो स्थाई समीती के पूरू सदा से Song Ping से मुलाखात की इन दोनों नेताओं ने Song Ping को रासी कर लिया और Central Guard Bureau का नियंतराण शी जिन्पिंग के विद्रोही गुट को सौफ दिया Central Guard Bureau चीन का एक विशेश संगठन है जो चीन के अंदर जिन्पिंग उनके परिवारों कमनिस्ट पार्टी के बड़े नेताओं और चीन में मौजूद महतोपूर विदेशी गड़मान व्यक्तियों की सुरक्षा के जैसे ही शी जिन्पिंग का सुरक्षा का वचटा फॉरन कमनिस्ट पार्टी के पॉलिद ब्योरो की स्टैंडिंग की सैन्ने ताकते चीन ली पॉलिद ब्योरो की स्टैंडिंग कमिटी में इस वक्त साथ सदसे हैं शी जिन्पिंग इस समीती के पहले मेंबर है यहां फैसला चार तीन से होता है लेकिन जिन्पिंग की ना मौजूदगी में ही फैसला ले लिया गया और इसी समीती ने शी जिन्पिंग की सैन्ने शक्त दरसल चीन की सेना यानि पीले को एक कमिटी चलाती है जिसका नाम है Central Military Commission शी जिन्पिंग इसी Central Military Commission के चेयर मैंन है यानि शी जिन्पिंग चीन की सेना के सुप्रीम कमांडर की तरह है लेकिन अंतराश्च्री आखबारों के दावे के मताविख जैसे ही शी जिन्पिंग से सेना को आदेश देने का अधिकार चीन लिया गया वैसे ही जिन्पिंग की ताकत चीन में खत्म हो गई दूसरी तरफ समरकंद के अंदर शी जिन्पिंग को बीजिंग से पल-पल की खबर मिल रही थी और जैसे ही उन्हें इस बात का पता चला कि उनकी सैन ने शक्तियां छीन ले गई है वो फॉरण बीजिंग के लिए रवाना हो गए 16 सितंबर को ही शी जिनपिंग बीजिंग के लिए लोट गए लेकिन दावे ये किये जा रहे हैं कि जब वो बीजिंग एरपोर्ट पर पहुँशे तो उनको गिरफतार कर लिया गया और फिर नजरबंद कर लिया गया और कहा ये जा रहा है कि इन सब के पीछे एहम रोल था CCP के ही एक नेता का यानि ये सब हो रहा था सौंग पिंग के इशारे पर जिनके उम्र 105 साल है और वो चाइनीज कमिनिश पार्टी के सबसे बड़े और वयो ब्रिद सीनियर बेता माने जाते हैं सबसे पहले जैनिफर जैंग ने अपने ट्विटर अकाउंट से एक वीडियो पोस्ट किया जैनिफर जैंग के ट्विटर पर दो लाग से भी जादा फॉल्वर्स है और वो चीन की आर्मी के अंदर से खबरे लाने के लिए जानी जाती है इस वीडियो के जरीए ये दावा किया गया कि 22 सेतंबर को चीन की आर्मी बीजिंग के लिए निकल चुकी है और चीन की सेनाओं की गाडियों और बक्तरबंद गाडियों की संख्या एतनी जादा थी कि 80 किलोमीटर तक का फासला बन गया जैनिफर जोंग ने यही वीडियो अप्लोड किया है ये पुल 55 सेकंड का वीडियो है जिसमें चाइनीज आर्मी के जवानों की 35 से जादा गाडियां देखी जा सकती है दावा ये किया जा रहा है कि बीजिंग को चीन की आर्मी ने घेर लिया है और बीजिंग आने वाली फ्लाइट्स को कैंसल कर दिया गया है दावा ये भी किया गया कि रेलवे रूट से भी बीजिंग का संपर्ट तोड़ दिया गया है और बीजिंग को पूरे चीन से अलग तलग कर दिया गया है अब अगर ये दावा सच है तो ये सवाल उठता है कि आखिर चीन के अंदर शी जिन्पिंग के विरोधियों ने ऐसा क्यों किया कहा ये जा रहा है कि पूरे चीन से शी जिन्पिंग के समर्थन में बड़ी संख्या में सपोर्टर्स बीजिंग पहुंचने की तैयारी कर रहे थे और यही वज़य है कि चीन की आर्मी ने पूरे बीजिंग को अपने कंट्रोल में लेकर जबर्दस्त नाके बंदी कर दी ताकि जिन्पिंग का कोई भी समर्थक बीजिंग के अंदर एंट्री ही ना कर सके एक और वेरिफाइड यानि ब्लू टिक वाले ट्विटर अकाउंट से एक तस्वीर अप्लोड की गई जिसमें बीजिंग की फ्लाइट्स को कैंसल दिखाया गया कहीं यह दावा किया गया कि बीजिंग में करीब 60 प्रतिशत फ्लाइट्स को कैंसल कर दिया गया है तो कहीं यह दावा किया गया कि 5000 से जादा फ्लाइट्स कैंसल कर दिया गया है लेकिन भारत के अंदर सुब्रमन्निम स्वामी ने भी एक एहम ट्वीट किया उन्होंने दावा किया कि इस नई अफवा की जाच की जाए कि क्या शी जिनपिंग वो बीचिंग में नजर बंद कर लिया गया है माना जा रहा है कि जब शी हाल ही में समरकंद में थे तब चाइनीज कमनिस पार्टी के नेताओं को शी जिनपिंग से सेना के अधिकार छीन लिये गया थे वैसे शी जिनपिंग अपने राजनितिक विरोधियों पार भरष्टा चार क्या रोप लगा कर उने जेल विजवा रहे थे शी जिनपिंग के विरोधी रहे चुईंक एक पूर्व नियाय मंत्री को भी हाल ही में सजा सुनाई गई थी अब सवाल ये है कि आखिर इन दावों में कितना तम है अब तक जीन के सरकारी अकबार, ग्लोबल टाइम्स या फिर खुद जीन की सरकार की तरफ से इस तरह की अफ़वाहों पर कोई टिपड़ी नहीं की गई है लेकिन इन अफ़वाहों का कोई खंडन भी नहीं किया गया है बड़ी बात ये है कि शी जिनपिंग अपने राजनितिक विरोधियों पर भ्रश्टाचार के आरोप लगा कर उनको जेल भिजवा रहे थे शी जिनपिंग के विरोधी रहे चीन के एक पूरू न्याय मंत्री को भी हाल ही में सजा सुनाई गई थी अगर हम चीन के घटना क्रम पर लगातार नजर रखे तो साफ जाहिर होता है कि शी जिनपिंग राजनितिक विरोध को जेल रहे थे बड़ा सवाल ये है कि आखिरे सीओ की बैठक में जिनपिंग शामिल होंगे ये गोशना सिर्फ मीटिंग के तीन दिन पहले क्यों की गई इसका मतलब साफ है कि जिनपिंग अपने विरोधियों के डर से असमंजस में थे कि बीजिंग के बाहर विदेशी दोरे पर निकलें या फिर नहीं समरकंद के पहले शी जिनपिंग ने अपना आखिरी दोरा साल 2020 में म्यानमार्व का किया था लेकिन उससे पहले 600 दिनों तक शी जिनपिंग चीन के बाहर किसी विदेशी दोरे पर नहीं गये थे उस वक्त का यास लगाय जा रहे थे कि क्या जिन्पिंग बीमार थे जो वो 600 दिनों तक एक भी दोरे पर नहीं गए इससे ये भी अनुमान लगाय जा सकते हैं कि क्या उस वक्त भी जिन्पिंग अपने तखता पलट के डर से ही बीजिंग नहीं छोड़ना चाते थे तो सवाल यह है कि आखिर इस सवक्त बीजिंग में ताकत किस के पास है कई अख्बारों में ये दावा किया जा रहा है कि अब ताकत लीक किया ओमिंग के पास है जो चीन की सेना के ही एक जनरल हैं और उन्हों ने ही बीजिंग की हेराबंदी की है दूसरी तरफ कई आखपारों में ये भी दावे किये जा रहे हैं कि वेंट जी अबाओ और हुज इन्ताओं के हाथ में इस वक्त चीन की असली थाकत है विलहाल किसी आधिकारी घोशन तक पूरी दुनिया की नजरे बीजिंग पर ही लगी हुई कर दूसरी करते है कि खबर उतरुप्रदेश से लेता हैं उतरुप्रदेश के गाजीपूर में स्कूल निरिक्षिन करने का विडियो हो गया स्कूल में रिक्षन करने पहुंचे बीसे को जब टॉयलिट गंडा दिखा तो वो खुद ही सफाइच करने में जुटका है जिसे देखकर लोग भी हैरान रहे गए सामने आए वीडियो में वो ब्रश से टॉयलेट साफ करते नजर आए हाना कि इस दोरान वहां कुछ और लोग भी दिखाई दिये लेकिन बीएसे ने खुद ही सफाई का जिम्मा उठाया और टॉयलेट की सफाई करनी शुरू कर दी थोड़ी ही देर में उन्होंने टॉयलेट को चमका दिया लेकिन वो यही नहीं रुके बलकि बाहर भी जब उन्हें गंदगी दिखी तो उन्होंने ज़ाडू ठाली और सफाई करने लगे हालंकि ज़ाडू लगाने में बहां मौजूद बाकी लोगों ने भी उनकी मदद की यही नहीं स्कूल के निरिक्षन के दोरान उन्हें जहाँ-जहाँ गंदगी दिखी उन्होंने उसे साफ करवाया साफ सफाई की बाद उन्होंने स्कूल के बने खाने को भी चखा और नीचे जमीन पर बैठ कर बच्चों के साथ खाना खाया मध्यप्रदेश के रतलाम से चोंखाने वाला एक वीडियो सामने आया है यहाँ पर दो चोर एक शिव मंदिर में चोरी करते दिखाई दिये जिसका वीडियो वहां लगे CCTV कैमरे में रिकॉर्ड हो गया सामने आये वीडियो में दोनों चोर शिवलिंग के बगल में लगी चान्दी को निकालते नजर आए सबसे पहले एक चोर मंदिर के अंदर खुसता दिखाई दिया जैसे ही वो अंदर आया सबसे पहले उसमे वहां लगे CCTV कैमरे को तोड़ दिया हालां कि वो इस बात से अंजान था कि बाकी जगों पर भी कैमरे लगे हुए थे इसके बाद दोनों ने चोरी करनी शुरू की और करीब 7 किनो चान्दी निकाल ले गए यही नहीं वो शिवलिंग पर लटक रहे चान्दी के सांप को भी अपने साथ ले गए वहीं जैसे ही हिंदुबादी संगचनों को इसकी जानकारी मिली उन्होंने इस पर नाराजगी जताई चोरी की एक हटना भीते 18 सितंबर की बताई गई जुसका वीडियो अब सामने आया वही वीडियो सामने आने के बाद पुलिस चोरों की तलाश में जुट गई अंकिता हत्याकान से जुड़ी एक बड़ी ख़बर आपको बता दे से हैं पुष्का सिंग धामी के आश्वास सिंग के बाद अंकिताब हंडारी कांसिंस कार कर दिया गया पुलिस ने रुजॉर्ट मालिक समेथ तीन लोगों को गिरफतार किया है गड़वाल रेंच के डिया जी ने बताया है कि साइटी बना दी गई है और एक बहीरे में चाश्वीट दाकिन कर दी जाएगी इस बीज पुष्का सिंग धामी ने कहा कि पूरे मामल में कोई धिलाई नहीं बढ़ती जाएगी और दोशों के खिलाफ कड़ी से कड़ी करवाई की जाएगी हम लोग ने अभी तक का है एविडेंस काफी कलेक्ट किया है और उससे हम लोग बहुत जल्दी चाश्वीट विदिन वन मन्त हमारा एक तार्गेट है इसको इसको हम चाश्वीट बेजे में जाएगी हमारी बेटी उत्राखंड की बेटी अंकीता के पिताजी से लगातार मेरी बात हुई और परिवार के लोग हमारी सब बातों से सहमत थे कि तेजी से जाच हो रही है पुलिस ने अपनी कारवाई की है आगे जांच किसी तरह से भी कहीं भी प्रभाईत नहीं होने वाली है SIT पूरी तरह से एक DIG इस्तर के अधिकारी की नितुत्तों में बनाई गई है वो अभी उस पर काम कर रही है हर पहलू का हर जांच से जुड़ा हुआ इस साक्षे हों उस सारे के साक्षे वहां पर पूरी तरह से सुरक्षी थे किसी परकार का भी कोई भी साक्षे मिटाने का प्रयास नहीं होगा खबर मध्यपदेश के शिफपुरी से जहां पर हाती की मदद का विडिव सोचल मीडिया पर वारल हो गया वहाँ कीचड में फसी कुछ ट्रकों को एक हाती धक्का मारता दिखाई दिया जिसे देख लोग भी हैरान रह गए सामने आए विडियो में कुछ ट्रक कीचड के बीच फसे नजर आए जिसे निकालने के लिए कई लोग पूरी ताकत के साथ उसे धकेलते दिखे लेकिन जब बात नहीं बनी तो उन्होंने हातियों की मदद ली जिसके बाद अलग-अलग ट्रकों में हाती से धक्का लगवाय गया कीचड में फसे ट्रकों को निकालने के लिए जैसे ही हाती की मदद ली गई बात बन गई जिसके बाद ट्रकों को एक एक कर बहा निकाला गया बताया गया कि सिक समुदाय के 300 लोगों का एक जत्था ट्रक में बैट कर महाराश्रों के नांदेड के लिए जा रहा था तभी उनके ट्रक कीचर में फंस गए थे बत्रपदेश के शा जहापूर में जमीन विवाद में दो पक्ष आपस में भिड़ गए शुरवात में हुई मामूली कहसुनी इतनी बढ़ गई कि वो एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए और जिसके हाथ में जो आया वो उससे हमला करता दिखाई दिया सामने आये विडियो में दोनों पक्षों के लोग डंडे से एक दूसरे को पीटते नजर आए यही नहीं कुछ लोग तो आदमी पर जूते और फूसों की बारिश करते दिखाई दिये दोनों पक्षों के लोग काफी दे तक लड़ते रहे बताये जा रहा है कि चकपंदी का निरिक्षन करने के लिए राजस्व विभाग की टीम यहां पहुची हुई थी लेकिन जैसे ही वो जमीन की नाप करने लगे दोपक्ष आपस में भिड़ गए जिसके बाद उनोंने एक दूसरे पर जमकलाद गुसे बरसाए वही जैसे ही मारपीर चुरू हुई राजस्व विभाग की टीम को बहां से भाग कर जान बचानी पड़ी मारपीर का विजियो वाइरल होने के बाद बुलिस ने आरोपय के खिलाफ केस दर्ज कर लिया और उनकी तलाश में जुट गई राजस्थान कॉंग्रिस में जारी खमासान के बीच आपको बता देनाए सीएम पर जो खमासान चल रहा है इस बीच गहलोत ने परवेश्वों से एक बात कही हैं की तरफ से कहा गया है कि गदार के लिए पद नहीं छोड़ूँगा देखे लगातार जो है गहलोत गुट जो है लगातार यही मांग कर रहा है कि सचीन पाइलिट मुख्यमंत्री ना बने और इस बीच देखे जिस तरीके से आजे माकन और मलिकावजुन खडगे को बहाँ पर स्थिती को भापने के लिए भेजा गया है अब यहाँ पर अशोग गहलोत की तरफ से यह बड़ा बायान जारिक किया गया है उन्होंने कहा है कि गदार के लिए वो पद नहीं छोड़ेंगे तो लगाता सियासी रशाक श्री जो है राजस्थान में देखने को मिल रही है आरुन सिंग मेरे सही होगी हम ऐसा जुड़ किया था एक बार फिर उन्होंने परिविक्षकों से यही बात कही है कि सचिन पाइलट ने उनकी सरकार को गिराने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ रखी थी उन्होंने अपने बलबूते मैनेजमेंट के जरीए सरकार बचाई है तो उनका साफ कहना है परिविक्षकों से कि अगर आप अशोक गैलोद को मुखे मंत्री पस्याटा आते हैं तो या तो उनके समर्थक को बनाईए अगर उनके समर्थक नहीं बनाते हैं तो सचिन पाइलट भी नहीं बनेंगे कोई ऐसा व्यक्ति बना दीजी 102 विधायकों में से जो सचिन पाइलट के खेमे करना हो और पाले में अब गेद गई है वो क्या फैसला लेती हैं क्या करती हैं यह देखने वाली बात होगी लेकिन एक बात साफ है कि अशोक गैलोद ने वीटो लगा दिया है और अब सचिन पाइलट को मुखे मंत्री की रूप में देखना नहीं चाहते अब उन्होंने अंदर खाने अपने विदायकों को निर्देश दे दिये हैं कि नवरात्री का बहाना बना के आप जैपूर से बाहर भी निकल सकते हैं चाहे तो परिवक्षकों से मिलने की जरूत नहीं है पोजिसिनिंग साफ कर दी हो नोने अपनी कि सचीन पाइलट को आप किसी भी कीमत पर मुखिमंत तो शरापपी का स्कूल पोखुशना महगा पड़ गया शक्षक की लोगों ने जम कर खबर दी और उसे स्कूल से घसीटिते हुए गाउ में ले गए सामने आए विजो में कई लोग उस टीचर को जबदस्ती ठक्का मार कर खींचते दिखाई दिए यहीं नहीं जब वो नह शे उतारा आरोप है कि टीचर कुछ दिनों से लगाता श्वरापपी का स्कूल आ रहा था लोगों ने उसे लाख समझाने की कोशिश की लेकिन वो नहीं माना जिसके बाद लोगों ने उसे सबक सिखाया कि दिल्ली में हुए मुलाकात पर डिप्टे सीम ने कहा कि 2024 में पहले से ज़्यादा सीटें हम जीतेंगे सव में साथ हमारा है हर बूत चालीश पृतिसात ओटों में बटवारा और बटवारे में भी हमारा है इसलिए 2014-2019 में इतने सांसल हमारे जीते थे 2024 में उससे जेदा जीते जमानत जप्ट हो जए लिए नितीज कुमार जीते अब यार में आपको अगर याद हूँ 2014 का लोगस्वा चुनाओ बिना मोदी जी के चेहरे के लड़े थे नितीज जी के चेहरे के दर पर केवस्ट दो सांसल उनके जीते थे तुर्की हैसियत दो सांसल की बिहार की जत्ता ने बना तरके रखी है इस्टेम भाजपा के साथ गड़बंदन में उलका कर बड़ा रहता है अब जहां हम गड़बंदन किया है उलका क्या होगा हाल वो तो 2024 के पता दुन है मध्यप्रदेश के मुख्य मंतुरी शिवरा सिंग चोहान का अलग अंदाज देखने को मिला है जाबुआ में एक रैली के दौरान सियम शिवरा सिंग चोहान सिर्फ नेताओं के लिए लगे टेंट को देखकर नाराज को गए और उसके बाद तुरंट टेंट हटाने के निर्देश दे दिये गए सियम शिवरा सिंग चोहान जैसे ही संबोधन के लिए मंच पार आए तो उन्होंने देखा कि जनताग कड़ी धूप में बैठी थी जिसके बाद नेताओं के लिए लगे टेंट को सियम शिवरा सिंग चोहान ने हटाने के लिए कहा इसके बाद मंच से नीची आकर सियम धूप में खड़े हो गए और सभा को संबोधित करने लगे यहां सियम ने भरष्ट अधिकारियों पर तुरंट आक्शन लेनी की बात कही सियम नगरिय निकाय चुनाव में प्रचार के लिए ज़ाबुआ पहुँचे थे 36 गड़ के कवरदा से हरान करने वाला मामला सामने आया है यहां पर SP के नाम पर Facebook क्लौन आई-दी बनाकर Hackers पैसा मँंग रहे थे कवरधा के SP लाल उमेद सिंह के नाम पर Facebook क्लौन आई-दी बनाकर przckers लोगों से फ्रॉट कर रहा था खर कर रहा था Packers ने Facebook का क्लौन बनाकर लोगों से पैसे की मांग की इस बात की जानकारी होने के बाद S.P. लाल उमेद सिंग ने लोगों से पैसा नहीं देने की अपील की वह पुलिस बैंक अकाउंट के जर्ये आरोपियों की तलाश में जुट गई है इस प्रकार से क्लोन आईजी बना कर पैसे मागने का ये कारणामा कोई नया नहीं है लेकिन कई लोग अभी भी ऐसे हैं जिने इस बात की जानकारी नहीं होती और वे जहांसे में आकर पैसे दे देते हैं और बड़ी ठगी का शिकार हो जाते हैं बिहार के मुख्य मंतुरी निदीश कुमार और आरजवेडी अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव ने डिल्ली में कॉंग्रिस अध्यक्ष कोरिया गांती से मुलाकात की है जोरान 2024 के आम चुनावों में बीजेपी को मुकाबरा करने के लिए विपक्षी दलों को एक जुट करने की रण नीती पर चर्चा हुई बैटा के बाद निदीश कुमार ने कहा कि देश के आने का दलों को एक होना होगा और देश के लिए काम करना है तो वहीं लालू प्रसाद आदम ने कहा कि हमने बीजेपी को बिहार से विदा कर दिया है अब देश से उनकी विदाई की बारी है उन्होंने कहा कि देश को बचाना है तो बीजेपी को हटाना है उसके लिए हम सभी को एक साथ आना होगा हम लोग दोनों लोग एक साथ बैट करके मैडम से पात्चित किये हैं तो आप लोग जानते ही हैं कि हम लोग का विचार है कि देश में अनेक दलों को एक जुट होना है और मिल करके देश के लिए आगे काम करना इसकी प्रगति के लिए काम करना है तो इन सब चीजों पर हम लोग बात्चित कर रहे हैं और उनकी तो है ही लेकिन अब वही है कि अभी कोई चीज के बारे में एक बात है कि उनकी हां तो अपना पार्टी का अध्यक्ष का चुनाओ वगरा है वो सब के बाद ही फिर फाइनली वो कहेंगी कुछ अध्यक्ष को बचाना है तो इस तरह से बिहार में लोग कर दो करके भाजपा को बिदा किया है इसका रेस्पांस पूरे देश में हैं और हम एक हम लोग और सुनिया जी माथे प्रदेश के चिंदवारा में एक किंडरों ने बीच सड़क पर दो नकली किंडरों की बहरेमी से पिटाई कर दी आरोप है कि दोनों आदमी नकली किंडर बनकर इलाके में लोगों से जबदस्ती पैसों की उगाही करते थे जिसका पता चलते ही इलाके के किंडरों ने उसे लोगों से पैसा उगाही करते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया और फिर बीच सड़क पर उसकी पिटाई शुरू कर दी कोई उस पर ताबर तोड घूसे चलाता दिखा तो कोई उस पर दना दन चपल बरसाता नजर आया इस दोरान पिटाई खा रहे दोनों आदमी किंडरों के सामने रोते रहे चिलाते रहे गिड़ गिड़ा कर उनसे छोड़ देने की गुहार लगाते रहे लेकिन इसके बाद भी किंडरों ने उन्हें पीटना नहीं छोड़ा यहीने गुसे से भरे किंदरों ने उनके कपड़े भी फार दिए काफी दे तक बीच सडक पर किंदर उनकी पिठाई करते नसराए वहीं किंदरों ने दोनों लोगों के कैंची से बाल तक काठ दिये इस बीच हंगामे की वज़ा से वहां आसपास के कई लोग जमा हो गए लेकिन किसी ने भी किन्यरों को मारपीट से रोकने तक की कोशिश नहीं की कुछ लोग तो दूर से इस पूरे बवाल का विडियो बनाते रहे इधर हैदराबाद में हुए T20 के रोमाचक मुकाबने में भारत ने ऐस्ट्रेलिया को हरा दिया और सीरिस 2-1 से जीत ली है इस जीत के साथ ही भारत ने नया वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बना दिया टीम इंडिया ने सूरे कुमार यादव और विराठ कोली की अर्थशत्किय अपारी की बतौलत और स्ट्रेलिया को तीसरी और निरनायक मुकाबले में 6 विकेट से हरा दिया और स्ट्रेलिया ने कामरन ग्रीन के 52 रन और टिम डेविट के 54 की बतौलत 20 ओवर में 7 विकेट खोकर 186 रन बनाए जिसके जवाब में भारत ने एक गेंद शेश रहते 6 विकेट से ये मैच अपने नाम कर लिया इस जीत के साथ भारत ने सीरीज 2-1 से अपने नाम कर लिया सीरीज का पहला मैच आस्ट्रेलिया ने मुहाली में 4 विकेट से जीता था जबकि भारत ने नागपूर में दूसरा मैच 6 विकेट से अपने नाम किया क्रिकेट में एक साल में सबसे अधिक मैच जीतने का रिकॉर्ड पाकिस्तान के नाम था बाबर आजम की टीम ने पिछले साल को 20 मैच जीते थे वहें इस साल नौ महीने में ही टीम इंडिया ने 21 मैच जीत कर पाकिस्तान का एव वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ दिया है भारत ने ऐस्ट्रेलिया को मात देकर यह उपलब्धी हासिल की है भारत ने ऐस्ट्रेलिया को तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरिस के तीसरे और निर्नायक मैच में छे विकर से हरा कर सीरिस अपने नाम कर ली है भारत के लिए आखरी मैच में कोली और सूरे कुमार ने 50 लगाई हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनाशनल स्टेडियम में भारत के खिलाफ सूरे कुमार रियादव ने 89 रन और विराच कोली ने 63 रन की पारी खेली